आज बनाएंगे हम Chicken Goshtaba. Yakhni तो सबको बहुत पसंद है Kashmir में, it's one of my personal favourites as well. तो आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे बहुत आसानी से Chicken Goshtaba कैसे बना सकते हैं Yakhni में। तो इसके लिए हमने लिए हैं चिकन का चेस्ट पीस, इसको हमने बोनलेस बना दिया है, इसकी बोन सेपरेट कर दिए हैं। अब हम इसका मिन्स तैयार करेंगे। उससे पहले मैंने यहाँ पे लिए हैं सोया चंक्स या इसको न्यूट्री भी कहते हैं। इसको हम उबालेंगे और ये हमें ऐड करेंगे फिर मिन्स में। इसके लिए मैं इस पर पानी ऐड कर रही हूँ, थोड़ा नमक भी आप डाल सकते हैं। इसको गैस पे रखेंगे और एक दो उबाल लाएंगे। जब आपको लगेगा कि न्यूट्री अच्छे से प्रॉपरली सॉफ्ट हो चुकी है और स्वेल अप हो चुकी है, तब आप ये पानी फेंकेंगे। न्यूट्री को वॉश करेंगे ठंडे पानी से और निचोड़ के रखेंगे। यहाँ पे मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ऐड कर दिया है बोनलेस चिकन के पीसेस। तो इसके साथ मैं डाल दूँगी यहाँ पे नमक और साथ में डालूँगी बड़ी इलायची के दाने। इसमें हमें बाकी कोई स्पाइस ऐड नहीं करना है क्योंकि ये Goshtaba के लिए बन रहा है ये मिन्स, और उसमें कोई फ्लेवर एज सच नहीं होता है, कोई स्पाइस नहीं होता है। यहाँ पे मैंने जो न्यूट्री है वो अच्छे से निचोड़ दी है और उसमें मैं ऐड कर दूँगी ये। तो ये मिन्स में ऐड कर देने से आपका जो Goshtaba है वो उसका टेक्सचर जो है थोड़ा सा फाइन हो जाएगा, वो क्रैक नहीं होगा वाइल बॉइलिंग और वो टूटेगा नहीं। तो ये देखिए काइंड ऑफ बाइंडिंग पावर का एक्ट करेगा ये जो न्यूट्री हम ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं साथ में और डाल रही हूँ एक और बाइंडिंग फैक्टर, उसके लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे केसी की बेसन। ये ग्रेड वन ग्राम फ्लावर है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की लगी मुझे इनकी ये बेसन। तो ये बेसन का मैं एक चम्मच ऐड कर रही हूँ। बेसन भी बाइंड करता है तो बेसन की वजह से भी ये नहीं टूटेगा। जब भी आप घर पे कोफ्ते बना रहे हो, Goshtaba बना रहे हो, रिश्ते बना रहे हो, अगर आपको बाइंड कराना है उनको अच्छे से इंस्टेड ऑफ फैट, यहाँ पे एक चम्मच मैंने अब डाल दिया है इस बेसन का। साथ में मैं एक अंडा भी ऐड कर रही हूँ फॉर the safety से कि ये क्रैक ना हो। अब हम इनका अच्छे से प्रॉपर मिन्स बना देंगे। यहाँ पे देखिए मैंने मिक्सर फूड प्रोसेसर में इनका मिन्स बना दिया है। आप चाहे तो इसको ओखली में भी कर सकते हैं। अब हम फ्रिज में रख देंगे। यहाँ पे मैंने दही ली है, इसको पहले हम विस्क करेंगे, थोड़ा सा फेंटेंगे। उसके बाद हम इसमें, आप चाहे तो ऐसे भी इसको बर्नर पे ऑन कर सकते हैं और उबाल ला सकते हैं। अमूमन Wazwan में पहले ऐसे बनाया जाता है, लेकिन मैं इसमें एक अंडा ऐड कर रही हूँ ताकि इसमें कर्डलिंग बिल्कुल भी ना हो। अब भी इसको मैं उबाल आने से पहले मसाले डाल दूँगी, अदरवाइज़ Wazwan में पहले उबाल आते हैं। मैं छोटी इलायची डाल रही हूँ इसमें और लौंग, साथ में डालूँगी बड़ी इलायची और दालचीनी। फिर मैं बाकी सारे स्पाइसेस भी इसी वक्त डाल दूँगी। अभी गैस ऑफ रखा है मैंने, तो मैं नमक ऐड कर दूँगी अकॉर्डिंग टू टेस्ट। फिर इसमें हम डालेंगे जो घर में बाकी बेसिक मसाले ऐड होते हैं Yakhni में, लाल मिर्च और हल्दी के सिवाय, वही हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ सौंफ या फेनल सीड पाउडर एक चम्मच। साथ में डालूँगी मैं यहाँ पे जिंजर पाउडर का थोड़ा सा आधा चम्मच, क्योंकि ज़्यादा डालने से कड़वा बन जाएगा, वो नहीं डालिएगा। और यहाँ पे मेरा पर्सनल फेवरेट जो मैं Yakhni में स्पाइस डालती हूँ that is meet मसाला। आप ये ट्राई कीजिएगा ज़रूर, इससे आपकी Yakhni ना तो कड़वी बनेगी ना तीखी बनेगी, बस बहुत फ्लेवरफुल बनेगी। तो हल्का सा मीट मसाला भी ऐड कर दीजिएगा आप Yakhni में। अब हम इसको उबाल लाएंगे तो मैं गैस ऑन कर दूंगी। इससे पहले मैं गार्लिक का पेस्ट ऐड करूँगी। Wazwan में पहले उबाल लाया जाता है दही को, उसके बाद डालते हैं spices, but try it this way, इस तरह आपको ज़्यादा अच्छी लगेगी ये Yakhni.
तो मिक्स करेंगे सारे स्पाइसेस को। अब हम इसको उबाल लाएंगे। आप चाहे तो उबाल आने तक फिर भी इसको विस्क कर सकते हैं ताकि भी डबल श्योर की कर्लिंग ना हो। उसके बाद it's okay, first उबाल आने के बाद इसको रिड्यूस करने के लिए रख देंगे। मस्टर्ड Oil गर्म करेंगे पैन में। जब मस्टर्ड Oil प्रॉपरली गर्म हो जाएगा तो हम इसमें प्याज फ्राई कर देंगे। अगर आपके पास घर में प्रान है या शालट्स, जिसको Kashmiri में प्रान कहते हैं, तो आप वो फ्राई कर दीजिएगा, because that gives the best taste. उससे बेटर टेस्ट आपको नहीं मिलेगा। बट अगर आपके पास नहीं है, आप एक ऑल्टरनेटिव जो होता है प्याज, वो ऐड कर सकते हैं। तो प्याज को हमने फ्राई कर देना है जब तक कि ब्राउन हो जाएगा। और ब्राउन होने के बाद आप चाहे तो ऐसे भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसका पेस्ट बना रही हूँ ताकि जो ये प्याज है ये फिर जो प्याज Yakhni में डाल देंगे ऐसे तो कच्चा थोड़ा लगेगा, तो मैं इसका पेस्ट बना रही हूँ। यहाँ पे Yakhni रिड्यूस हो चुकी है, इसमें मैं घी ऐड कर रही हूँ। According to your own preference आप कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, बहुत मज़े की बनती है घी ऐड करने से Yakhni. साथ में डालेंगे हम जो हमने पेस्ट बनाया था प्याज का वो। तो इन दोनों के साथ अब हम थोड़ा सा और कुक करेंगे Yakhni को ताकि थोड़ा और रिड्यूस हो जाए ये। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। जब आपको लगेगा कि घी जो डाला है वो सारा साइड्स पे आ चुका है। पानी थोड़ा सा एक्स्ट्रा डालना है यहाँ पे, क्योंकि हमें Goshtaba जो बनाने हैं वो हमें इसी Yakhni में ऐड कर देने हैं। तो पानी इतना होना चाहिए कम से कम कि Goshtaba जो है वो उसमें पूरी तरीके से डिप हो जाए। तो यहाँ पे देखिए, अब इसको पहले आप उबाल लाएंगे, इस तरह नहीं ऐड कीजिएगा Goshtaba वरना वो टूट जाएंगे। उबलती हुई Yakhni में हम डालेंगे वो, लेकिन पहले मैं थोड़ा ड्राइड मिंट ऐड कर रही हूँ। Dried mint gives an extra flavour to our yakhni. तो यहाँ पे मैं Goshtaba के लिए जो मिन्स है वो उठा रही हूँ। अपनी चॉइस से आप छोटे बड़े एडजस्ट कर सकते हैं Goshtaba जितने आपको पसंद है। तो ये देखिए, तेल लगाइएगा हाथों पे, दोनों हाथों पे, ताकि जो ये मिन्स है ये आपके हाथों पे चिपक ना जाए, स्टिक ना करे। अब हम Goshtaba इसमें ऐड कर देंगे Yakhni में, और आप अपने अकॉर्डिंग छोटे बड़े साइज़ के Goshtaba बना के बॉइलिंग Yakhni में ऐड कर दीजिएगा। रिमेंबर this thing, ये उबलती हुई होनी चाहिए। अगर ये उबल नहीं रही होगी तो आपके Goshtaba जो है वो टूट सकते हैं। अब हमें इनको उबालने देना है और जो हमने ज़्यादा पानी ऐड किया है वो रिड्यूस कर देना है ताकि करी भी जो है हमारे डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी की बन जाए और Goshtaba में भी फ्लेवर जाए और कुक हो जाए। यहाँ पे देखिए, कुछ देर पकाने के बाद मैं रिमूव कर रही हूँ लिड, और जो Goshtaba है वो थोड़े बड़े भी हो गए हैं और आप देख सकते हैं ये टूटे भी नहीं हैं, क्रैक भी नहीं हुए हैं, इनकी शेप भी रिटेन हो चुकी है और काफ़ी मज़े के बने हैं ये। आप भी ज़रूर घर पे बनाइएगा ये Chicken Goshtaba, बहुत मज़ा आता है इनको खाने में, specially with hot steamed rice. तो आप ज़रूर बना के ट्राई करिएगा और फीडबैक सेंड कीजिएगा। आप चाहें तो यही सेम रेसिपी मेरी Kashmiri में भी सुन सकते हैं मेरे Facebook page Kashmir food fusion पे। तो फेसबुक पे मैं Kashmiri में अपलोड करती हूँ, आप वो भी देख सकते हैं। और यहाँ पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा आपको ये रेसिपी हमारी कैसी लगी।